इसलिए हमारे को थोड़ा थोड़े उटों से हमको उसका एफेक्ट हुआ इसलिए हम चंद उटों से हारे इसलिए हम लोग भी देखे हैं आपके जमाने से आप लोग देखे हैं वरिक्ते एलेक्शन राइचर में लबसे हुए हैं यह तोहजार तीज़ के जो दिखाबात में मेजर के राइचर के अदर है सियासी हलचल सियासी गड़बड एक जौख और शौख हमा हुमी जो देखी गी पहले ऐसा नहीं थी उसकी वज़ा यह थी कि एक गायर मुत्वक के उमिलवार कांग्रेस की तरफ से माइदान में आये थे यह वज़ा से सियासी हलचल मज़ी थी और इसमें कांग्रेस की हार भी हमाश शालम की हार भी यह एक अलग बात है हार तो किसी के होना चाहिए जीट तो किसी के होना चाहिए मेरे नजरीक तो बहादुर इनसान हुआ है जो हार का मुँ देखने की बहादुरी रखता है जीट तो सब देखते हैं मगर इसमें खैर का पहलू एक यह आया कि 65,000 ओट मुसल्मानों के एक जगा होना इतना बड़ा इतिहार जिससे पहले कभी नहीं देखा गया मुफ्तलिफ तंजीमें मुफ्तलिफ ग्रूप आपस में जरसा कशी रख रहे थे फिर भी उसमें बूल कर काम करनी की उजास है 65,000 ओट एक जगा मुसल्मानों के आजाना और सेकुलर ओट आजाना नान-मुसलिम सेकुलर ओट भी एक जगा आजाना अईसी मिसाल राचूर की सियासत में कभी ने देखी गी थी थी थोड़े ओटों से डाक्टर शूरज पाटिल साथ जीत गए जीतना उनको था जीत गए वो भी गलत काम अब तक ऐसा करे हैं राचूर के अंदर नफरत का काम करे हैं ऐसा भी नहीं करे हैं जो भी अपने एक असा रखते हैं मगर शालम साथ को मैं ये बोलना चाहरा हूँ इस मंद से कि आप हार को अपने हार को मत देखिए अचानक आप एमेले की कैंड़ेट से आगे जाकर एक कायद बन गए हैं वह से वह से वह से आपके हाथ में अब क्यादत आ गई है वह से इसलिए कि 45,000 ओट लेकर यासिन साथ कायद थे अब 65,000 ओट लेकर आप कायद हैं बेशक्ता अब बात है आएद बन जाना अलग बात है आप क्यादत कौम और विल्लत की कभी छोड़ना नहीं है अगर आप क्यादत छोड़ दिये तो उसका सीधा मतलब यह होता है कि यह 55,000 ओटों की मेरे नजदी कहमे थी दिए ने जाना हुआता है कि यह 55,000 ओटों की मेरे नजदी कहमे थी दिए नहीं एक फिल में आगे रहेकर आप काम करना है गुवर्मेंट आपकी बन रही है तो लहाजा डिप्यटेट मेले को तो वो लोग कांफिदेंस में लेकर ही काम करेंगे इंचार मिनिस्टर बनने वाले भी डिपिरेड मेले को काम काम करेंगे आप हर मिल्लत के काम में खायदाना सलाहियत को आगे बढ़ाना और ख्यादत करना लीड करना ये आपका काम जारी रहना चाहिए ये मेरी हिजायत है आपको आप बढचन कर काम करना हिम्मत हारना होसला पस्त कर लेना यह हमारे लिए जेवा नहीं है हार और जीत तो दुनिया में हैं गिरते हैं शाहसवार ही मैदाने जंग में वो तिफिल क्या गिरे जो गुटनों के बल चले गिरेंगने वाला बच्छा गिरने का सवाल ही नहीं है जब उठकर जलने लगता है तो चब गिरता है तो यह चब चीजे हैं आप होसला पस्त कर लिए ऐसा मैं सुनने में मुझे आया तो मैं मुझे आना पड़ा आपसे बात करना पड़ा आपको 65,000 आप आज 65,000 ओट वाले हैं गवर्नमेंट आपकी बन रही है ये दो खुशियों में ये दो खुशियों की मुबारक बात देने के लिए मैं आपकी बूपुशी करने आपके पस आया है आप सबी जानते हैं इस अलेक्शन में मेज दर्थ जो मेज दस्तारिक को जो हमारा पॉलिंग हुआ है इस जो हम अपना वोट चला है सबी हमारे रेचल कॉंस्टिंसी के सबी मेरे भाई बहन सबी विजरूओं को मेरा बहुत दिन से जो कांगरेस पार्टी के फिवर में मेरे मेरे सपोर्ट में पार्टी के कांगरेस पार्टी के सपोर्ट में जो वोट डाले हैं सभी अवाम को और सभी कम्मुनुटी को सभी हर जात के लोग मेरे को सपोट करें हमारे मुसल्मा भाई सभी बुलकर हर जात के लोग मेरे को हर कम्मुनुटी के लोग सपोट करें उन सभी को मैं दिल से शुक्रियादा करना चाहता हूं फेस्ट और अधी बाद मुझे टिकट आखरी दिन मिला, सिर्फ मेरे पास 20 दिन थे, उस 20 दिन में में जितना कुछ करना था, महनत करना था, हमारे बस्राज साब की एक इक डेरेक्शन पर, गैड पर और रःड गैड पर और हमारे पार्टी के वरकर्स और हमारे सिटी ब्लाग प्रेसिडेंट बसराज रड़ी साब रूरल ब्लाग प्रेसिडेंट अमारे कुरूर दोडी हंजनाया और सभी पार्टी के वरकर हर दिन रात एक कर दिये इस पार्टी को इस मकाम पर लाने के लिए इतने वोट मिलने के लिए उन सभी हमारे पार्टी के जो जमीनी ताओर पे काम करें उन सभी को मैं दिल से, हमारे काम पार्टी के वर्करणों को मैं दिल से शुक्रियादा करना चाहता हूँ और रही बात हम 60 पर 5,900 चिलर कुछ उट लिए है यह बहुत बड़ी हमारे लिए एक जीत है मैं कभी इस मचंद उटों से सिर्फ 3,500 उटों से हा रहा हूँ लेकिन मैं कभी इसके बारे में मेरे को कोई मेरे को यह नहीं है इसके बारे में मैंने सोच नहीं रहा हूँ आई है श्टेट के अंदर हर खिसम का डेवलोप्मेंट करने के लिए मैं तयार हूँ और सारे आवाम के साथ मैं धटकर खड़ा हूँगा हम का मिलत का और सारे कमुनुटी का हर कमुनुटी के साथ में मठहर कर मिलत का काम भी करूँगा हर community का जो कुछ भी मसहले, मसहाइल होंगे मैं लोगों के साथ, फबलिक के साथ दिन राता development करने के लिए मैं तयार हूँ और सारे आवाम के साथ मैं दटकर, खड़ा हूँगा हम का, मिल्लत का और सारे community का हर community के साथ मैं मठहर कर मिलत का काम भी करूँगा, हर कम्योनिटी का जो कुछ भी मसले मसाइन होंगे मैं लोगों के साथ, पबलिक के साथ मैं दिन रात फिर महनत करने की कोशिश करूँगा पार्टी को और ताखत देने का मजबूत करने का काम करूँगा इतना, और एक रही बात एक बीजेपी के MLA, जो दस साल से हमारे राजचूर शहर के अंदर जो दस साल से MLA है, वो लोग इस सेलेक्शन में बहुत बड़े पाइमाने पे इसलिए हमारे को थोड़ा थोड़े ओटों से हमको उसका एफेक्ट हुआ इसलिए हम चंद ओटों से हारे ने मैने मेरे वरकर को हमारे reconciliation party के workers को इतना कहाना चाता हूँ हमारे congress party के worker कोई भी हिम्मत हारने की जुरुत नहीं हम party और बुसरा साथ अर पांटी के senior leader और मैं सभी हमारे party work manipulator के साथ है हमारे senior leader सभी लोगों के साथ रहेंगे इंशाहला कोई डरने की ज़रुत नहीं, हिमाद हालने की ज़रुत नहीं, हम सभी Lecture Development के लिए जो कुछ भी करना है हम गवर्रम३ने से हमारी गवर्रम। है बहुत बड़े पमाने पे बहुत योडी पुरे स्टेट के लोग हमारे को एक गवर्मेंट बनाने के लिए ताखे दिये और इसके तहत हम लोग सभी मिलकर रेचुर्ड डेवलेप्मेंट के लिए जो हम जो कुछ भी करना चाहें वो सोग करने के लिए हम तैयार है लोगों आढ़े